हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं एक और केस स्टडी आपके लिए लेके आई हूँ, आप लोगों की ही डिमांड पर। आ, मैंने आपको बोला था कि अगर आप चाहते हैं कि मैं केस स्टडी हर दो तीन दिन में एक लाती रहूँ नई नई, तो आप मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आज फिर बताइएगा कि अगर मैं आप नेक्स्ट केस स्टडी चाहते हैं कि मैं और केस स्टडी लाऊँ तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। और एक आध एक दिन मैं मैराथन केस स्टडी दस से बारह केस स्टडी एक साथ लेके आऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये सभी केस स्टडी और इस तरह की जो नई नई केस स्टडी है मैं अपने ग्रुप में डालती रहती हूँ। जो हमारा पेड ग्रुप है ethics का, जो आपको नोट्स के साथ मिलता है, मेरे ethics के जो नोट्स हैं हैंड रिटन, उनके साथ आपको एक केस स्टडी की फ़ाइल मिलती है। उसमें पहले से ही पैंतालीस से पचास केस स्टडी मैंने दी है और अलग से भी मैं जहाँ से भी मुझे नई नई केस स्टडी मिलती है मैं उस ग्रुप में डालती रहती हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो में भी लाती रहूँ ये केस स्टडी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आदि पहले बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि क्या बोल रहे हैं वो, हमारा क्वेश्चन क्या है। आदिवासी समाज की मुख्य धारा से अलग रहने वाले लोग हैं। जो आदिवासी लोग रहते हैं वो हमारे जो नॉर्मल लोग रहते हैं उनसे अलग रहते हैं। ये जो अपनी विशिष्ट संस्कृति और रहन सहन के लिए जाने जाते हैं। आदिवासी लोगों का रहन सहन हम लोगों के रहन सहन से या नॉर्मल जो व्यक्ति होता है जो नगरों में रहते हैं उनके रहन सहन से अलग होता है। ये हमेशा से आकर्षण का केंद्र रहते हैं, मतलब ये अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। लोगों में जिज्ञासा रहती है कि क्या है, क्या करते हैं ये। तो ना केवल देसी बल्कि विदेशी पर्यटक भी इनकी संस्कृति को जानने के लिए उत्सुक रहते हैं, क्योंकि हम नॉर्मल जो सबकी संस्कृति सेम ही रहती है और सबको पता रहता है, लेकिन आदिवासी लोगों का जो कल्चर होता है उसको जानने के लिए सब लोग उत्सुक रहते हैं। सरकार द्वारा कानून बनाकर इनकी स्वायत्तता को स्वतः सुनिश्चित किया गया है। स्वायत्तता मतलब इनकी इनकी जो स्वतंत्रता है कि कोई इनमें विघ्न ना डाले और इनको कुछ बोले ना या इनकी प्राइवेसी को ना छीने, इसके लिए सरकार ने अलग-अलग नियम बनाए हैं। इस कानून के अनुसार कोई भी व्यक्ति आदिवासियों के वास स्थल पर नहीं जा सकता है, मतलब जहाँ पर आदिवासी रहते हैं वहाँ नहीं जा सकता है। किंतु स्थानीय मछुआरों द्वारा अवैध तरीके से विदेशियों से अधिक पैसा लेकर उन्हें आदिवासियों के क्षेत्र में पहुंचाया जाता है। लेकिन जो स्थानीय मछुआरे होते हैं, जो मछुआरे होते हैं एक क्षेत्र विशेष में रहते हैं, वो विदेशियों से पैसा ले लेते हैं और जहाँ पे आदिवासी रहते हैं उनका एड्रेस बता देते हैं और वहाँ पे पहुँचा देते हैं। कुछ धर्म प्रचारक भी यहाँ अपने धर्म का प्रचार करने का प्रयास कर रहे होते हैं। यह मामला प्रकाश में तब आया जब एक विदेशी व्यक्ति की आदिवासियों द्वारा हत्या कर दी गई, जिसने अवैध तरीके से आदिवासियों के इलाके में प्रवेश कर लिया था। क्या हुआ था, एक कोई विदेश व्यक्ति की हत्या हो गई और आदिवासियों ने कर दी। और आदिवासियों ने क्यों कर दी, क्योंकि वो आदिवासियों की जगह पर पहुँच गए थे। इस संदर्भ में सरकार द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए एक टीम गठित की गई। अब सरकार ने एक टीम बनाई आदिवासी मामलों के जानकार होने के नाते आपको इस टीम का नेतृत्व प्रदान किया जाता है। अब आप उस टीम के लीडर बना दिए जाते हैं, जैसे कानून के उल्लंघन की जांच एवं इन अवैध गतिविधियों में संलिप्त लोगों के प्रति अनुशासनात्मक कार्रवाई करनी है और आपको वो कार्रवाई अब उनके विरुद्ध करनी है। इस समस्या के संदर्भ में उठाए गए तात्कालिक और दीर्घकालिक कदमों की चर्चा कीजिए। अब सबसे पहले हमारा पहला क्वेश्चन बनेगा तात्कालिक, देन हमारा सेकंड क्वेश्चन बनेगा दीर्घकालिक। तो चलिए अब हम आंसर करते हैं। सबसे पहले ethics में जैसे मैंने पहले भी बोला था कि आपको ये बात ध्यान रखना है कि हम एथिकल वर्ड्स मतलब जो, जो मतलब क्लिष्ट वर्ड होते हैं, जो नैतिक शास्त्रों में उपयोग होते हैं, जो ethics में उपयोग होते हैं, लाइक नैतिक दुविधा है ना, समस्या, नैतिक मूल्य, मतलब इस तरह के हमको नॉर्मल जो हमारी भाषा होती है हिंदी की, हमको वैसे नहीं करना है, थोड़ा सा स्टैंडर्ड लेवल का हमको आंसर फॉर्म करना है। सबसे पहले हम लिखते हैं कि अगर मैं मेरे को इसकी रीडिंग दी जाती या आप पढ़ रहे हैं तो आपको लीडिंग दी जाती तो आप क्या करते, तो वो आपको जवाब देना है। इस तरह के कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको ऐसा ही मिला जुला के आंसर लिखना है, तो मार्क्स आपको अच्छा मिलेगा। सबसे पहला, अवैध आदि आदिवासी पर्यटन को तत्काल प्रभाव से रोका जाना चाहिए। जो अवैध जो आदिवासी पर्यटन हो रहा है, जो अवैध रूप से घुस रहे हैं आदिवासी क्षेत्रों में, उनको तत्कालीन सबसे पहले उनको रोक देना चाहिए। इस तरह के आंदोलन को बढ़ावा देने वाले किसी भी व्यक्ति या संस्था से पूरी विधिक शक्ति के साथ निपटा जाएगा और ऐसे आंदोलन को जो आदिवासी क्षेत्रों में लोगों को पहुंचा रहे हैं उनसे कानूनी तौर पर निपटा जाएगा। पर्यटन के मामलों में सभी खामियों, सुरक्षा खामियों, प्रशासनिक और भ्रष्टाचार, निरीक्षण का अभाव आदि जो खामियां हैं पर्यटन के मामलों में, मतलब पर्यटन के मामले, पर्यटन तो बना दिया है, पर्यटन से पैसा भी आ रहा है, लेकिन अब पर्यटन के क्षेत्र में जो पर्यटक आते हैं, जो पर्यटन क्षेत्रों में घुसते हैं, उनके लिए सुरक्षा की बहुत ज़्यादा कमी है। प्रशासनिक कार्यों में भ्रष्टाचार है, पैसा ले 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 लेते हैं तो पर्यटन के क्षेत्र में भी भ्रष्ट फैल रहा है, करप्शन बढ़ रहा है, निरीक्षण का अभाव, समय समय पर वहाँ पे निरीक्षण नहीं किया जाता है। तो ये जो कमियाँ हैं सबसे पहले उन कमियों को दूर करना चाहिए। पर्यटन की आड़ में किसी भी इंजीलवाद पर प्रतिबंध लगाए देना चाहिए, अर्थात ईसाई मत के प्रचार पर। अब पर्यटन की आड़ आ गई है, पर्यटन की आड़ में आप आए हैं, घूमने आए हैं और अपने धर्म का प्रचार कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। पर्यटन एवं वन विभाग को ज़रूरत पड़ने पर नियमों को अद्यतित करने मतलब अपडेट करने के लिए सभी पर्यटक एजेंसियों को इसकी सूचना देने के लिए कहा जाए। अब हमको जब अपडेट करना है, नए कोई नियम बनाना है, तो हमको जितने भी सभी विभाग हैं उनसे संबंधित सबको सूचना दी जाएगी। मारे गए विदेशी नागरिक के संदर्भ में विदेशी दूतावास, उच्च आयोग सहित सभी हितधारकों को शामिल करते हुए इस मामले की पूरी जांच होनी चाहिए। पैसे लेकर पर्यटकों को अवैध रूप से लाने और ले जाने वाले मछुआरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए तथा उचित जांच के बाद मुकदमा चलाना चाहिए। मतलब जो पैसा लेके जो मछुआरा गिरफ्तार कर मतलब लोगों को अवैध रूप से घुसवा रहा है, जो पर्यटक क्षेत्र में, आदिवासी क्षेत्रों में जो एंट्री करवा रहा है, तो क्या करना चाहिए, उस पर त्वरित मुकदमा चलाना चाहिए, उस पर त्वरित कार्रवाई चलाना चाहिए। लीकेज जोन जो होता है, लीकेज जोन वह क्षेत्र जो उल्लंघनकर्ताओं द्वारा उपयोग में लाया जाता है। लीकेज जोन मतलब जहाँ से लोग घुसते हैं लोग को सुरक्षित और किसी भी बाहरी गतिविधि के लिए अवरुद्ध किया जाना। लीकेज जोन मतलब जहाँ से पर्यट, जहाँ पे आदिवासी क्षेत्रों का जगह जो होगी वो एंट्री होगी, तो उस क्षेत्र को पूरी तरह से बंद कर देना चाहिए ताकि संवेदनशील जनजातियों को ऐसे ताकि संवेदनशील जातियों को ऐसे अभ्यारण्य प्रदान किए जा सके जिसके वे कानूनी तौर पर हकदार हो। मतलब जो आदिवासी लोग हैं उन्हें ऐसे क्षेत्र प्रदान किए जाए जहाँ पर प्राइवेसी हो, जहाँ पे कोई घुस ना सके। ये उनका हक है और ये उनको कानूनी तौर पर हक भी देना चाहिए। ये हमने इनके अपने तुरंत के तत्कालिक उपाय की जो हमें तुरंत करना है, जब हमारे पास ज्ञान संज्ञान में आ गई जानकारी तब हमको करना। अब हमको इसके दीर्घकालिक उपाय करना है तो दीर्घकालीन उपाय करने के लिए क्या करना करेंगे, यह सुनिश्चित करने के लिए नीतिगत कदम उठाने जाने चाहिए कि इस आदिम आदिवासी समुदायों को देखने के आकर्षण में बाहरी लोग किसी प्रकार का कोई अतिक्रमण ना करें। इसके लिए नीतिगत कदम हमको उठाने चाहिए। सभी हितधारकों हितधारकों में जैसे कि <clears throat> जो नवविज्ञानी हैं, व्याख्याकार हैं और जिन्होंने अतीत में इन आदिवासियों के साथ संवाद, सफलतापूर्वक संवाद किया है, को नीति निर्माण में शामिल करना चाहिए। इसलिए शामिल करना चाहिए क्योंकि वो उनकी ज़रूरतों को और उनकी प्राइवेसी को बहुत अच्छे से समझते हैं, क्योंकि उन्होंने उससे इस बारे में चर्चा की है। गृह मंत्रालय द्वारा ऐसे आदिवासी क्षेत्रों में पर्यटकों के दौरे के लिए पुनः प्रतिबंधित क्षेत्र परमिट लागू करना चाहिए। मतलब पर्यटकों के दौरे के लिए प्रतिबंधित क्षेत्र परमिट, मतलब यहाँ का जो परमिट है वो लागू नहीं होगा, जो परमिट उनको दिया जाएगा घूमने के लिए वो उस प्रतिबंधित क्षेत्र में लागू नहीं होगा, ऐसा उनको लिए बनाना चाहिए। आदिवासी पर्यटन का बढ़ावा देने के उपायों को देखो छुओ मत नीति के साथ संतुलन करना चाहिए। मतलब आप देखो ऊपर से लेकिन छुओ मत। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे दीर्घकालिक उपाय, जित इतने हमने दीर्घकालिक उपाय लिखे। तो इस तरह से हम ये दीर्घकालिक उपाय लिख सकते हैं और ऊपर हमने उसके जो तात्कालिक उपाय थे वो किए। तो फिर इस प्रकार से हम अपने आंसर को जो है मॉडिफाई कर सकते हैं। और इसी तरह की और केस स्टडी के लिए आप हमसे जुड़े रहिए और अगर आप चाहते हैं कि मैं बनाती रहूँ ऐसी केस स्टडी तो मैं लाती रहूँगी। फ्रेंड्स ये मेरे प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ है जिसमें आपको हंड्रेड टेस्ट मिलेंगे और ये हंड्रेड टेस्ट में टेन थाउजेंड प्रश्न मिलेंगे। ये एमपी का हिस्ट्री है जिसकी सत्तर रुपये ई बुक का चार्ज है और ये पूरा मेरा मेंस प्रीलिम्स का पैकेज है सिक्सटी फाइव बुकलेट का। ये दस हज़ार वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, उनके यही है टॉपिक रहेंगे जो आपको दिए जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट केस स्टडी मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी।